जय माता दी। मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सिर में रूसी हो गई है, रूसी के साथ साथ पपड़ियाँ पड़ गई हैं, खुजली होती है और जब खुजला देते हैं तो वो पपड़ियाँ निकल जाती हैं और खून निकलता है और उसके बाद उनके ऊपर दोबारा दूसरी पपड़ियाँ पड़ जाती हैं और फिर खुजली होती है। इस तरीके से खुजलाते खुजलाते कहीं कहीं पर सिर में पपड़ियाँ हटने के बाद में पक गया है और इस तरह के दाने तैयार हो गए हैं जैसे कि उनके अंदर मवाद भर गया है, जिसको आप पीप बोलते हैं, या कभी-कभी वो इतने मोटे-मोटे छाले हो जाते हैं कि उनको खुजलाने के बाद में उनके अंदर से पानी जैसा निकलता है और वहाँ के बाल, बाल ही पूरे गायब हो जाते हैं। सिर में इस तरीके से रूसी और पपड़ी की वजह से खुजली हुई है और उसके बाद पक गया है, ऐसा संक्रमण हो गया है कि जगह-जगह बड़े-बड़े चकत्ते टाइप के पड़ गए हैं, जैसे ठप्पे से हो गए हैं उतने उतने बाल गायब हो गए हैं। आपने देखा होगा भोलों के कभी यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, इस तरीके से कई बार ऐसा होता है कि लोगों के सिर में कई जगह मोटे-मोटे चकत्ते से पड़े होते हैं और वहाँ के बाल गायब होते हैं। तो ये सारी दिक्कतें क्यों होती हैं, ये सारी चीज़ें हम कैसे दूर कर सकते हैं, यानी इस समस्या से कैसे हम मुक्ति पा सकते हैं, इस चीज़ के लिए आपको यहाँ पर आज इस वीडियो में बहुत ही आसान उपाय बताऊंगी। बहुत ध्यान से वीडियो को सुनिएगा। अगर पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सब्सक्राइब करना एकदम फ्री है। तो सबसे मेन चीज़ तो इसकी जड़ रूसी ही है, क्योंकि रूसी के साथ में पपड़ियाँ हैं। और एक बिल्कुल जनरल सी बात है, एक स्वाभाविक सी बात है, अगर आपके सिर में रूसी है तो खुजली ज़रूर होगी। और जब खुजलाते हैं, किसी के सिर में हल्की फुल्की रूसी कभी कभार हो जाती है, ड्राइनेस के कारण हो गई या कभी ज़्यादा आप बीमार हो गए, कुछ ज़्यादा दवाइयाँ खाई तो उनकी वजह से कभी-कभी रूसी हो जाती है तो वो अपने आप ख़त्म हो जाती है। लेकिन कुछ लोगों के सिर के अंदर हार्मोन्स की गड़बड़ी के कारण रूसी होती है, वो सिर में कभी तेल नहीं डालते इसलिए रूसी होती है, सिर की ढंग से साफ़ सफाई नहीं करते हैं, महीना डेढ़ महीने में कभी उनका सिर धोया जाता है तो उस गंदगी की वजह से भी रूसी हो जाती है। तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान में रखिए। हफ्ते में कम से कम दो बार बाल ज़रूर धोइए। अभी सर्दी चल रही है, सर्दी में कितनी भी सर्दी हो लेकिन फिर भी हफ्ते में एक दिन बाल धोना ज़रूरी है, क्योंकि आप सिर में तेल डालें या ना डालें, आप बाहर निकलें या निकल, ना निकलें, लेकिन जो सिर का नेचुरल ऑयल होता है, अगर ज़्यादा दिन आप बाल नहीं धोते हैं तो वो ख़त्म होना शुरू हो जाता है और उसकी वजह से भी रूसी हो जाती है। और जब रूसी होगी आप खुजलाएंगे तो पपड़ियाँ पड़ेंगी, और जब सिर की साफ सफाई का भी आप ध्यान नहीं रखेंगे तो वो पपड़ियाँ खुजलाने के बाद दोबारा पड़ेंगी, तिबारा पड़ेंगी और वो एक इन्फेक्शन का रूप ले लेंगी, यानी कि एक एलर्जी का वो रूप ले लेती हैं। तो हम इससे मुक्ति कैसे पा सकते हैं?
कुछ चीज़ें तो मैंने आपको बता दी, जैसे सिर की साफ़ सफाई का ध्यान रखिए, सिर को एकदम सूखा मत छोड़िए। हफ्ते में कम से कम दो बार आपको तेल की मसाज अपने सिर में ज़रूर करनी है। अभी मैं इसके लिए आपको एक मलहम बनवा दूँगी और वो मलहम ऐसा है कि हर स्किन पर आप लगा सकते हैं। आपके बाल चाहे बहुत ज़्यादा रूखे सूखे बेजान हैं या खूब घने हैं, पतले हैं, आप जेंट्स हैं, लेडीज़ हैं, जो भी हैं, वो मलहम आप लगा सकते हैं। इसके अलावा मैं यहाँ पर आपको सजेस्ट करूँगी कि आप नीम वाले पानी से अपने सिर को धोइए। दो लीटर पानी उबलने के लिए रखिए, उसमें कम से कम आप ढाई सौ ग्राम नीम की पत्तियाँ डाल दीजिए, धुली साफ पत्तियाँ डालिएगा। उस पानी में तेज़ आंच पर दो से तीन उबाल आने दीजिए। उसके बाद में आंच को धीमी कर दीजिए, पाँच मिनट और धीमी आंच पर इस पानी को उबलने दीजिए पत्तियों के साथ में। फिर आप इसी पानी को गुनगुना होने पर छान लीजिए और अपने सिर को इसी पानी से आप धो लीजिए। शैम्पू आप पहले सादे पानी से कर लीजिए, उसके बाद में धीरे धीरे इस पानी को अपने सिर पर डालिए और अपने सिर की आप हल्के हाथों से मसाज करते जाइए। जब आपका सिर सूख जाएगा उसके बाद में आप नारियल तेल में कपूर मिक्स करके लगा लीजिए। और अगर आपको सरसों का तेल बुरा नहीं लगता लगाने में, क्योंकि वैसे तो सरसों का तेल बहुत पौष्टिक होता है, लेकिन कुछ लोग कहते हैं हम सरसों का तेल लगा नहीं सकते, हमें स्मेल पसंद नहीं है, या कुछ लोगों के सिर में सरसों का तेल सूट नहीं करता है, उनके बारीक दाने हो जाते हैं। तो जिन लोगों को प्रॉब्लम है वो लोग ना लगाएं, और जिनको नहीं है प्रॉब्लम वो हफ्ते में दो दिन सरसों के तेल से मसाज करें। उससे क्या होगा, आपका सिर मजबूत होगा, बालों की जड़ें मजबूत होंगी, सिर को एक अच्छा सा पोषण मिलेगा और आपके बाल लंबे, काले, घने और चमकदार होंगे। उसके अलावा अगर आप सरसों का तेल नहीं लगा सकते तो उतना ही पोषण आपको नारियल तेल से भी मिलेगा। आप नारियल तेल लगाइए। अगर संभव हो तो हर तीसरे दिन नारियल का तेल लगाइए, नहीं संभव हो तो हफ्ते में दो दिन सरसों या नारियल के तेल से मसाज कीजिए कपूर मिक्स करके हल्के हाथों से। और ध्यान रहे, जब भी आप मसाज करेंगे तो तेल को आपको हल्का सा गुनगुना कर लेना है पहले, उसके बाद उसमें कपूर मिक्स करना है। अगली चीज़, आप जब कभी भी बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी या पल्यूसित एरिया में निकलें उस समय अपने सिर को आप कवर करके निकलें। अभी ठंडी के मौसम में ज़्यादातर लोग कैप पहन के या स्कार्फ पहन के निकलते हैं, लेकिन जब गर्मी का मौसम होता है खुला निकलते हैं। लेकिन मौसम कोई भी हो आपको ध्यान रखना है, अगर आपको अपना सिर, अपने बालों की सेफ्टी करनी है तो आपको अपने सिर को कवर करके निकलना है। दूसरी चीज़, नीम को आप पीस कर रख लीजिए, उसका एक पेस्ट जैसा बना लीजिए। जब आपको बाल धोना हो उसके एक घंटा पहले जिस तरीके से आप मेहंदी लगाते हैं अपने सिर में, उसी तरीके से मांग निकाल निकाल के इस नीम के पेस्ट को अपने सिर में लगाइए। जिन लोगों को पपड़ी पड़ जाती है और दाने और छाले हो जाते हैं, इस पेस्ट को लगाइए। फिर एक घंटा इसको लगा रहने दीजिए। एक घंटे के बाद में आप अपने सिर को सादे पानी से धो लीजिए, क्योंकि जब कभी भी आप नीम का ये पेस्ट लगाएंगे अपने धुले ही बालों में लगाएंगे।
फिर आप सादे पानी से अपने सिर को धो लीजिए। अगली चीज़ आपको बता रही हूँ, अगर आपको नीम नहीं मिल सकती है, नीम आपके घर के आसपास कहीं भी उपलब्ध नहीं है दूर दूर तक, तो आप अपने बालों को शैम्पू कीजिए। उसके बाद में आप आधा लीटर पानी में एक चम्मच फिटकरी का पाउडर मिक्स कीजिए और उस पानी से अपने सिर को धोइए। यानी शैम्पू करने के बाद में फिटकरी वाला पानी आपको धीरे धीरे अपने सिर में डालना है और मसाज करनी है। उसके बाद आपको ऊपर से सादा पानी नहीं डालना है, बालों को ऐसे ही टॉवल से लपेट लेना है और फिर धीरे धीरे पोंछ के बालों को सुखा के कंघी करना है। और सूख जाने के बाद में आपको अपने बालों में, अपने सिर में वही कपूर वाला तेल लगाना है, चाहे सरसों का या नारियल का। अब मैं आपको मलहम बनाना बता रही हूँ किस तरीके से बनेगा। आप ले लीजिए एक चम्मच नारियल या सरसों का तेल, जो भी आपको सूट करता है, चाहे सरसों का तेल हो या नारियल का तेल। अगर आपके बाल बहुत घने हैं तो उसी हिसाब से आप तेल की मात्रा को बढ़ा लीजिएगा। साथ ही आपको लेनी है एक टिकिया कपूर। मैंने पहले ही कहा, अगर आपके बाल बहुत मोटे हैं, घने हैं, लंबे हैं तो दो से तीन चम्मच भी तेल लग सकता है, तो उसी हिसाब से आपको कपूर की भी मात्रा बढ़ानी होगी। कपूर को अच्छी तरीके से कूट के बारीक चूरा जैसा करके तेल के साथ में बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए, फेंट लीजिए। अब ये आपका मरहम बनके तैयार हो गया है। इसके अलावा इसमें आपको कुछ नहीं मिलाना है। अब इस मरहम को आप अपने बालों में मांग निकाल निकाल के हल्के हल्के इस तरीके से मांग निकालिए, हल्के हल्के हाथों से मसाज करते हुए इस मलहम को आप अपने सिर में लगा दीजिए। और अगर आप इस मलहम को रात में लगाएंगे तो बहुत फास्ट आपको रिजल्ट मिलेगा और बहुत जल्दी मिलेगा। रात को लगा के आप सो जाइए और आप चाहें तो सुबह शैम्पू कर लीजिए। और अगर आप अगले दिन शैम्पू नहीं भी करेंगे, नहीं भी अपने बालों को धोएंगे तो भी इसका कोई नुकसान नहीं है। अगली चीज़ आपको बता दूं मैं कि हफ्ते में एक दिन अपने बालों में दही ज़रूर लगाएं। दोपहर के समय आप दही लगाइए, जिस दिन आपको बाल धोना हो आप उस दिन लगा लीजिए। दही लगाने के बाद में एक घंटा अपने बालों को ऐसे ही लपेट के छोड़ दीजिए, यानी कि जूड़ा बना लीजिए बालों में। आपको जो काम करना है करते रहिए। एक घंटे के बाद अपने बालों को शैम्पू कर लीजिए, यानी कि धो लीजिए, अच्छी तरीके से साफ़ कर लीजिए। दही से आपके सिर को एक अच्छा सा पोषण मिलेगा। ये जो दाने छाले निकलते हैं इनका निकलना बंद हो जाएगा और जो पपड़ियाँ पड़ती हैं ये अपने आप से निकल जाएंगी और नेचुरल नमी आपके सिर को मिलेगी। उसके अलावा आप नारियल के तेल के साथ में नींबू फेंट करके भी लगा सकते हैं। एक चम्मच नारियल का तेल लीजिए, उसमें एक चम्मच नींबू का रस मिलाइए, बहुत अच्छी तरीके से फेंट लीजिए। ये भी आपका एक लोशन का काम करेगा। सिर की जड़ों में मांग निकाल निकाल के आप इसको लगाइए, आधा घंटे के बाद में शैम्पू कर लीजिए। तो ये सारी चीज़ें अगर आप करते रहेंगे आपके सिर की रूसी ख़त्म हो जाएगी, पपड़ियाँ ख़त्म हो जाएंगी। उसके अलावा जो आपके सिर का इन्फेक्शन है, बैक्टीरिया है, धीरे धीरे करके ख़त्म हो जाएंगे, बाल झड़ने बंद हो जाएंगे और आपकी सभी प्रॉब्लम्स ख़त्म हो जाएंगी। नमस्कार, धन्यवाद।